वैक्यूम इवेपोरेटेड निरमा शुद्ध नमक, जिसका दाना दाना एक समान। दोस्तों, यह एडवर्टाइजिंग आज मुझे क्यों याद आ रही है, इसका कारण है हमारे देश में चल रही सनातन पर डिबेट। दोस्तों, सनातन के सपोर्ट में आस्तिक हिंदू हो या नास्तिक हिंदू हो, जिस प्रकार निरमा शुद्ध नमक का दाना दाना एक समान होता है, उस प्रकार आस्तिक हिंदू नास्तिक हिंदू सारे दाना दाना एक समान, मतलब सब Sanatana Dharma के सपोर्ट में उतर चुके हैं। और सारे आस्तिक और नास्तिक हिंदू Sanatana Dharma के सपोर्ट में सनातन की बांसुरी बजा रहे हैं। दोस्तों, इन सनातन धर्मों की बांसुरी बजाने में एक की बांसुरी बड़ी सुरीली है, जिनका नाम है Dhruv Rathee। बड़ी सुरीली बांसुरी वो बजा रहे हैं। उनका मैंने जो ट्वीट देखा Sanatana Dharma के सपोर्ट में, अ, देखो मैं Sanatana Dharma के ऊपर चर्चा करने वाला हूँ इस वीडियो में, ना कि Dhruv Rathee को क्रिटिसाइज करने वाला हूँ। बट उनका ट्वीट आप देख लीजिए। Reform religion yes, establish equality yes, uproot casteism yes, eradicate Sanatan no, India stand for unity in diversity, that's good thing actually. Long live Sanatan slash Hinduism, long live Islam, Sikhism, Christianity, Buddhism, Jainism, Zoroastrianism, all other religion and also atheism. Dhruv Rathee अपने आप को एथिस्ट कहते हैं, but I think he is a Hindu atheist, because atheist जो होता है वो रैशनल थिंकिंग को प्रमोट करता है। और Dhruv Rathee uh, सनातन को भी यहाँ पर प्रमोट कर रहे हैं कि long live Sanatan Hinduism. Okay, तो सबसे पहले तो हमको ये जानना है कि सनातन इसका मतलब क्या है। सिर्फ Dhruv Rathee की बात नहीं है, Dhruv Rathee के अलावा भी जो Bhakt Banarji कुछ देशभक्त नाम का एक चैनल चलाते हैं, उन्होंने भी Sanatana Dharma को सपोर्ट करते हुए एक लंबा चौड़ा वीडियो बनाया है, जहां पर उन्होंने किसी स्कॉलर को बुलाया है और सनातन पर लेक्चर दिया है। उस पर भी मैं आने वाला हूँ। Acharya Prashant जी, उनके क्या विचार है सनातन को लेके, उस पर भी मैं बात करने वाला हूँ। तो दोस्तों, ओवरऑल दाना दाना एक समान, निरमा शुद्ध नमक, इस तरह हालत हो चुकी है देश के जो सवर्ण लोग हैं उनकी Sanatana Dharma के सपोर्ट में। तो Dhruv Rathee तो बड़ी सुरीली बांसुरी बजा रहे हैं, बाकी सब जन बांसुरी तो बजा ही रहे हैं, Sanatana Dharma इतना महान है उतना महान है, ये सारी बातें कह ही रहे हैं। इसलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि सनातन का अर्थ क्या होता है। जय भीम, my name is Sandeep and I am an IndianBuddhist. Greatness in speaking when hates not leaking. दोस्तों शुरू करते हैं विदाउट एनी हेट आज का टॉपिक व्हाट इज सनातना। वैसे दोस्तों Sanatana Dharma की एग्जैक्ट डेफिनेशन आपको किसी भी किताब में नहीं मिलेगी, जो इंटेलेक्चुअल लोग हैं, जो Sanatana Dharma को सपोर्ट करते हैं, मानते हैं, उन लोगों द्वारा जब आप Sanatana Dharma की डेफिनेशन सुनोगे, हर एक इंसान, हर एक स्कॉलर, हर एक इंटेलेक्चुअल अलग अलग डेफिनेशन आपको बताएगा और इतना गोल मटोर आपको घुमाकर बताएगा कि आप भी कंफ्यूज हो जाओगे कि Sanatana Dharma एग्जैक्टली है क्या। जिस प्रकार हिंदू लोग सनातनी लोग से कंफ्यूज हो चुके हैं, बिकॉज सनातनी लोगों ने हिंदू लोग को कह दिया कि आप तो सनातनी हिंदू हो, जबकि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने रिडल्स इन हिंदुज्म में हिंदुओं को बताया है आप सनातनी नहीं हो। बाबा साहेब अंबेडकर जी ने हिंदुज्म और सनातन को सेपरेट किया है रिडल्स इन हिंदुज्म में, तो उसके ऊपर भी मैं आऊंगा। पर यहाँ पर जो Dhruv Rathee जी ने एकदम मस्त बांसुरी बजाई है Sanatana Dharma की, उसके सपोर्ट में, तो उन्होंने इसका मीनिंग बताना चाहिए कि सनातन का अर्थ क्या होता है, इसकी डेफिनेशन क्या है। दोस्तों, हाल ही में Dhruv Rathee ने इंटरव्यू लिया था Acharya Prashant का, जो कि इंटेलेक्चुअल है, तो वो क्या कहते हैं Sanatana Dharma के बारे में, ये हम समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, उन्होंने Sanatana Dharma की जो व्याख्या है या फिर अर्थ जो बताया है वो कुछ इस प्रकार है। Acharya Prashant जी कहते हैं, मुक्ति ही सनातन है, जो समय के बाहर है वो सनातन है, जो इटर्नल है, शाश्वत है, वो सनातन नहीं होता। ये कौन कह रहे हैं? इटर्नल है या शाश्वत है वो सनातन नहीं होता। Acharya Prashant कह रहे हैं, जिनको बहुत ज्यादा आजकल इंटेलेक्चुअल माना जाता है, अद्वैत फिलोसॉफी के वो स्कॉलर है, उसके बारे में वो सिखाते हैं यूट्यूब पर लोगों को। वो क्या कह रहे हैं, जो इटर्नल है, शाश्वत है, वो सनातन नहीं होता। जो काल कथित है, समय के बाहर का, मन से बाहर का है, जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते। सुनिए फिर से, जिसके बारे में आप सोच भी नहीं सकते, वही सत्य है, वही ब्रह्म है, उसी का नाम आत्मा है, उसी तक पहुंचने का जो नाम है वो सनातन है, और कोई परिभाषा नहीं है सनातन की। मन को शांति तक पहुंचना या मन को शांति तक ले जाना सनातन है। जो कल्पना में आ सकता है वो काल सापेक्ष है, मतलब जिसकी आप कल्पना कर सकते हो वो सनातन नहीं है। सनातन तो कल्पना आप जिसकी कर ही नहीं सकते वो है सनातन। जो कल्पना के परे है, जो समय के परे है, बाकी सब बातें मिथ्या है। सनातन यही है, सनातन तक जाना ही Sanatana Dharma है। अब दोस्तों, मतलब उनके कई सेंटेंस को मैंने जोड़कर ये आपको बताया है, जिनको भी ठीक से जानना है वो सनातन पर Acharya Prashant जी ने क्या कहा है उसको सुन लीजिए, आपको समझ आएगा। Dhruv Rathee के इंटरव्यू में उन्होंने नहीं कहा है, किसी और इंटरव्यू में कहा है, पर कहा है, पॉडकास्ट में कहा है, पर कहा है सनातन की डेफिनेशन उन्होंने दी है। तो कितनी गोल मटोर डेफिनेशन दी है, सनातन के बारे में सोच ही नहीं सकते फिर भी ये सोचकर बता रहे हैं। उन्होंने अगर वन सेंटेंस में कहा है तो सनातन तक जाना ही Sanatana Dharma है। अब सनातन ही लोगों को पता नहीं है, ये बता रहे Sanatana Dharma की कल्पना आप कर ही नहीं सकते। जो समय में आता है वो सनातन नहीं है, जो समय के परे है वो सनातन है। अब जो मानव पीढ़ी है, मानव जाति है, वो सारी की सारी समय में आती है और समय में रहने वाला इंसान समय के बाहर कैसा सोच सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट तो उन्होंने कहा था कि जो इटर्नल है, शाश्वत है, वो सनातन नहीं है, वो सारा तो मिथ्या है। मतलब जो लोग कहते हैं कहते हैं कि शाश्वत है, इटर्नल है, वो सब बकवास है। और सनातन का आप लोग जब मतलब ढूंढोगे तो आपको इटर्नल मिलेगा या टाइमलेस मिलेगा या फिर शाश्वत मिलेगा। पर वो कह रहे हैं कि इटर्नल शाश्वत जो लोग कहते हैं वो सारी बातें बकवास है, मिथ्या बातें हैं। अब जो देशभक्त हमारे भक्त बनर्जी, उन्होंने जिस स्कॉलर को बुलाया था Devdatt pattanaik, वो सनातन के बारे में क्या कहते हैं ये भी सुन लीजिए। सनातन का मतलब है टाइमलेस, इटर्नल। अब देखिए Acharya Prashant जी ने क्या कहा था, इटर्नल है ही नहीं, शाश्वत है ही नहीं। पर सनातन का मतलब Devdatt pattanaik क्या बता रहे हैं, वो कह रहे हैं कि टाइमलेस, इटर्नल, जो इमॉर्टल, इमॉर्टल का मतलब होता है अमर, इमॉर्टल है जो खत्म ही नहीं होता, जिसका अंत नहीं होता, उसे सनातन कहते हैं। विविध प्रकार की मान्यता होती है जो समय के साथ बदलती रहती है, इसे हम सनातन मानते हैं। ये कौन कह रहे हैं? Devdatt pattanaik, जो भक्त बनर्जी देशभक्त चैनल पर आए थे, यूट्यूब, यूट्यूब का एक चैनल है। दोस्तों अब तक मैंने सिर्फ आपको दो इंटेलेक्चुअल लोगों की डेफिनेशन बताई है Sanatana Dharma की। अगर आप लोग इतिहास में भी जाओगे तो इसी प्रकार गोल मटोल घुमाया गया है, कौन क्या कह रहा है तो कौन क्या कह रहा है। मतलब Sanatana Dharma एग्जैक्टली क्या है, इसकी डेफिनेशन आज तक कभी डिफाइन ही नहीं हुई, इसका मीनिंग आज तक कभी किसी ने बताया ही नहीं है। हर कोई अपना अपने तरीके से इसका मीनिंग बता रहा है। देखो Acharya Prashant कह रहे हैं कि इटर्नल नहीं होता, शाश्वत नहीं होता। जो लोग कहते हैं शाश्वत है वो वो सारी बातें मिथ्या है, बकवास है। और यहाँ पर Devdatt pattanaik क्या कह रहे, तो वो कह रहे कि Sanatana Dharma इटर्नल है, शाश्वत है, टाइमलेस है। प्रियंका चतुर्वेदी का ट्वीट क्या कह रहा है, तो उनका ट्वीट भी कह रहा है कि Sanatana Dharma stand for eternal truth. ये भी कह रही है कि इटर्नल ट्रूथ है। अगर डिक्शनरी खोलकर आप लोग देखोगे सनातन का मतलब क्या होता है, तो वहां पर भी यही आपको लिखा हुआ मिलेगा कि इटर्नल, टाइमलेस, शाश्वत, हिंदी में उसका अर्थ, तो इसी प्रकार के आपको अर्थ मिलेंगे। पर हर कोई इसका डिफरेंट डिफरेंट तरीके से अर्थ निकालता है और बताता है। तो मॉरल ऑफ द स्टोरी क्या है, हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलते नहीं है, हिस्टोरिकल रेफरेंसेस जानबूझकर मिटा दिए गए हैं। अगर होते तो अर्थ मिल जाता, पर हिस्टोरिकल रेफरेंसेस मिलते ही नहीं है, या फिर मिटाए इसलिए गए क्योंकि कुछ ना कुछ झोल है, और उसको बचाने के लिए ये सब गोल मटोल तरीके से, देखो इनकी बातें सुनने के लिए तो बड़ी अच्छी लगती है। जैसे Acharya Prashant वो साइंटिफिक रिलीजन को थोड़ा लेकर जाते हैं, अद्वैत फिलोसॉफी बताते हैं, सुनने के लिए तो बड़ा अच्छा लगता है। पर देखिए आपको मैंने जैसे बताया कि दाना दाना एक समान, निरमा नमक के तरह है ये सारे लोग। Dhruv Rathee उसको वो तो मुझे लगा नहीं था, बट उसने भी मतलब इस तरह का ट्वीट किया, तो ये सारे दाना दाना एक समान हो चुके हैं, सब जन सनातन के फेवर में उसके सपोर्ट में आ चुके हैं। पर इसका मीनिंग एक जन भी बता नहीं पा रहा है कि क्या होता है भाई सनातन का मीनिंग। Dhruv Rathee ने बता देना चाहिए अगर कह रहा है कि लॉन्ग लिव सनातन, क्योंकि देखिए हम लोगों ने इसके परिणाम भोगे हैं, हम लोगों ने झेले हैं इसके परिणाम। आप इसको बोल रहे हो कि लॉन्ग लिव सनातन का अर्थ प्रकाश अंबेडकर जी जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी के पोते हैं, उन्होंने इसका अर्थ क्या बताया है? Sanatan is equal to untouchability. अब हमने ये झेला है, हमने ये भोगा है, तो हमको पता है कि अनटचेबिलिटी ही होता है। पर आप लोग कह रहे हो कि लॉन्ग लिव सनातन। Dhruv Rathee का जो फर्स्ट सेंटेंस था रिफॉर्म रिलीजन, यस। अब सनातन में क्या ये चेंज कर सकते हैं? सनातन का अर्थ ही होता है eternal, unchanged. Doctor Baba Saheb Ambedkar ji riddles in Hinduism में कहते हैं कि सनातन का असली मतलब तो अनचेंज्ड है, जिसमें कोई आप बदलाव नहीं कर सकते। तो आप किस रिफॉर्म की बात कर रहे हो? रिफॉर्म का मतलब क्या आप Sanatana Dharma को जड़ से उखेड़ दोगे? जो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, ये जो व्यवस्था है, क्या उसको आप जड़ से उखाड़ पाओगे? तो किस रिफॉर्म की बात कर रहे हो? अगर वर्ण आश्रम धर्मों को आपको सपोर्ट करना ही है, क्योंकि सनातन को सपोर्ट करना इसका मतलब ही होता है कि वर्णाश्रम धर्म को आप सपोर्ट कर रहे हो, वर्ण व्यवस्था को सपोर्ट कर रहे हो, तो रिफॉर्म किस चीज में लाओगे? सनातन का मतलब होता है इटर्नल। Acharya Prashant कह रहे कि इटर्नल नहीं होता, पर वो जो मतलब बता रहे हैं वो तो ऐसी जिलेबी बना रहे हैं कि सनातन के और जाना ही सनातन है, और सनातन कल्पना से परे है, वो समय से परे है। ये बातें तो मुस्लिम लोग की तरह हो गई कि अल्लाह को किसी ने देखा है, नहीं नहीं अल्लाह को किसी ने नहीं देखा है, सूरज को नहीं देख सकते, उनके लॉजिक ऐसे ही होते हैं ना, सूरज को कोई देख नहीं सकता तो अल्लाह को कैसे कोई देख सकता है। कुरान का निर्माण कब हुआ है? तो कुरान का निर्माण लाखों करोड़ों साल ये लोग बता देते हैं। पहला पैगंबर कौन था? करोड़ों साल पहले पहला पैगंबर आ गया। ऐसे मतलब क्या क्या मनगढ़ंत कहानी मुस्लिम लोग भी बताते हैं। तो इसी प्रकार सनातन लोगों की भी कहानी है, इसका कोई आंसर नहीं है, परफेक्ट आंसर नहीं है, या इसमें कोई तर्क भी नहीं है। ये तर्कहीन बातें हैं जो भी धर्म को बचाने के लिए आप लोग कर रहे हो। देखिए, धर्म से आशा उत्पन्न होती है, इसलिए धर्म आवश्यक है इंसान के जीवन में। पर कौन सा धर्म? डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने कहा है कि I like that religion that teaches इक्वालिटी। तो बाबा साहेब अंबेडकर जी को तो वो धर्म पसंद था कि जो इक्वालिटी, लिबर्टी, फ्रेटर्निटी सिखाता हो। तो आपको कौन सा धर्म पसंद है भाई? आपको वो धर्म पसंद है जो वर्ण व्यवस्था सिखाता है, जो कास्टिज्म सिखाता है? रिफॉर्म तो उसको कर नहीं सकते, क्योंकि सनातन का मतलब ही होता है इटर्नल, शाश्वत, जिसमें कोई बदलाव नहीं कर सकते, बदलाव करने की कोई गुंजाइश ही नहीं है। कुछ लोग तो कहते हैं कि बुद्धिज्म भी सनातन है, बकवास है ये बातें। वो धम्मपद का एग्जाम्पल देते हैं। वो लोग को मैं कहूँगा कि यार अनिच्चा पढ़कर देखो, जो धम्मपद में जो सूत्र है पढ़कर देखो अनिच्चा। अनिच्चा में बताया है कि हर चीज चेंज होती है, फिर वो फिजिकल हो या मेंटल हो, एवरीथिंग विल बी चेंजेबल, हर चीज चेंज होती है, परिवर्तित होती है। बाबा साहेब अंबेडकर जी रिडल्स इन हिंदुज्म में बताते हैं। तो बाबा साहेब अंबेडकर जी कह रहे हैं कि हिंदू धर्म ये सनातन नहीं है, ये तो टाइम टू टाइम चेंज होते गया है। आप देखिए ना, Sanatana Dharma के हिसाब से साईं बाबा क्या भगवान थे? हिंदुओं के हिसाब से वो तो भगवान है, वो ईश्वर है। क्या सनातनी लोग साईं बाबा को ईश्वर मानते हैं? नहीं मानते। तो आपको ये समझना चाहिए, जो हिंदू लोग हैं वो बाबा साहेब अंबेडकर जी को भी ईश्वर की तरह पूजते हैं। जब 14 अप्रैल को बाबा साहेब अंबेडकर जी की जयंती होती है या फिर 6 दिसंबर को बाबा साहेब अंबेडकर जी का महापरिनिर्वाण होता है, मोस्ट ऑफ द हिंदू हमारे फ्रेंड्स जो है वो बाबा साहेब के सामने आते हैं, ऐसे पैर पड़ते हैं और मतलब पता नहीं वो लोग हमको कहते हैं कि नहीं भाई ये भी, ये तुम्हारे भगवान है, वो गणपति पार्वती वो हमारे भगवान है, ये तुम्हारे भगवान है, हम सभी भगवान का इक्वली रिस्पेक्ट करते हैं। पर सनातनी लोग बाबा साहेब अंबेडकर जी को भला बुरा कहते हैं, सनातनी लोग साईं बाबा को भला बुरा कहते हैं, सनातनी लोग सिर्फ उसी चीज को मानते हैं जिसको वेद मान्यता देता है। और वो लोग भी समय आने पर चेंज होते हैं, क्योंकि उन्होंने सनातन जो धर्म था प्राचीन काल में धंधा बना लिया है उसको, इसलिए जो वैदिक ईश्वर है उनको भी वो लोग छोड़ने को तैयार हो जाते हैं और जो हिंदू लोगों के ईश्वर है उसको भी ये लोग पूजने के लिए तैयार हो जाते हैं। इतना ही नहीं, बाबा साहेब अंबेडकर जी रिडल्स इन हिंदुज्म में कहते हैं कि जो मुस्लिम का पीर बाबा है उसको भी यही लोग ब्राह्मण्स लोग पूजते हैं, उसके भी पंडित पुजारी यही लोग होते हैं। तो इस तरह से ये लोग सनातनी है ही नहीं कोई यहाँ पर, क्योंकि सनातन का मतलब ही होता है इटर्नल, जो चेंज नहीं होता, अनचेंज, जिसमें बदलाव नहीं किया जा सकता। पर हिंदू लोग तो टाइम टू टाइम चेंज होते जा रहे हैं, सनातनी लोग वो भी टाइम टू टाइम हर चीज में बदलाव करते जा रहे हैं। मतलब सोचिए यहाँ पर कोई सनातन है भी क्या? तो यहाँ पर कोई सनातन है ही नहीं। उसके बावजूद ये डिबेट उठाई जाती है कि सनातनी हिंदू धर्म, अरे जिस धर्म में कितने सारे चेंजेस हो रहे हैं, Dhruv Rathee भी बात कर रहे हैं कि रिफॉर्म रिलीजन, तो रिफॉर्म का मतलब ही ये होता है कि कुछ चेंजेस करने की बात कर रहे हैं वो। सनातन का मतलब होता है कि चेंज कर ही नहीं सकते।
टाइमलेस, इटर्नल। तो जिसको आप चेंज करने की बात कर रहे हो उसको आप कह रहे हो कि लॉन्ग लिव सनातन। तो भाई सबसे पहला आप मतलब बता दीजिए कि सनातन का मतलब क्या होता है। Acharya Prashant जी ने जो बताया है कि इटर्नल नहीं होता, शाश्वत नहीं होता, ये तो टाइम के परे है, कल्पना के परे है। अरे यार टाइम के परे है, कल्पना के परे है, पर जो इंसान बने हैं वो टाइम के अंदर है, तो वो इंसान कैसे सोच सकता है सनातन क्या है? ये तो निरर्थक का विषय बन जाता है। फिर जैसे बुद्ध को पूछा गया था ईश्वर है या नहीं, उन्होंने कहा वो प्रश्न इतना महत्वपूर्ण नहीं है, वो रहेगा क्या ना रहेगा क्या, कुछ मतलब ही नहीं है हमको, ना हम उनको कभी देख पाने वाले हैं, तो उस विषय में चर्चा करके मतलब ही नहीं है। तो सनातन की जो डेफिनेशन Acharya Prashant बता रहे हैं, उस डेफिनेशन को तो समझ के ऐसा लगता है कि सनातन पर बात करके कुछ मतलब ही नहीं है। माइट बी सिक्सटीन सेंचुरी में कुल्लुक भट्ट ने कमेंट्री की थी मनुस्मृति पर, जिसमें सनातन का अर्थ उन्होंने बताया था। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने मेंशन किया है रिडल्स इन हिंदुज्म में कि कुल्लुक भट्ट Sanatana Dharma के बारे में क्या कह रहे हैं। कुछ रेफरेंस तो गायब कर दिए गए हैं उस बुक में से, बट बहुत सी बातें हैं जो डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने रिडल्स इन हिंदुज्म इस किताब में बताई है। तो दोस्तों मैं तो ये चाहूँगा कि Dhruv Rathee बहुत अच्छे वीडियो बनाते हैं, बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेनेशन करते हैं। Sanatana Dharma को अगर सपोर्ट कर रहे हैं तो सनातन का अर्थ भी बता दीजिए कि सनातन क्या होता है। ये मत बताइए कि सनातन मेरे लिए क्या है, क्योंकि ऐसे करके तो सब जन गोल गोल जिलेबियां बना रहे हैं कि मेरे लिए ये अर्थ है, मेरे लिए वो अर्थ है। हर कोई अपना अपना अर्थ निकाल रहा है। असली अर्थ क्या है ये किसी अनटचेबल्स, मतलब जिनको अनटचेबल्स करके ट्रीट किया गया था पास्ट में, उनको पूछिए सनातन का असली अर्थ क्या है। Sanatana Dharma वाले बताते हैं कि Sanatana Dharma ही हिंदू धर्म है, इसलिए सनातनी हिंदू बोलो। पर हिंदू असल में सनातनी है ही नहीं, क्योंकि सनातन का मतलब होता है जिसको आप बदल नहीं सकते, अनचेंज्ड। और हिंदू धर्म वो तो समय समय पर चेंज होता आ रहा है, कभी हिंसक होता है, कभी अहिंसक होता है। आप देखिए कितने सारे बदलाव उसमें हुए हैं हिंदू धर्म में। और मजे की बात तो ये जो Devdatt pattanaik है, उन्होंने तो जो बताया है वो, वो कहते हैं कि नाइनटीन सेंचुरी में सनातन और हिंदू दोनों शब्द मर्ज होते हैं। और फिर बाद में अ, अ, महिलाओं का एजुकेशन को नकारा जाता है, फिर भेदभाव होता है, कास्टिज्म तब बढ़ता है। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जब पेशवाओं की बात कर रहे थे तो वो सेवनटीन सेंचुरी की बात कर रहे थे, सिक्सटीन सेंचुरी की बात कर रहे थे, और आप नाइनटीन सेंचुरी में कहाँ पर ये मतलब गोल मटोल करके आप बता रहे हो Devdatt pattanaik जी। तो देखिए आप सब, मैं ये जो लोग हैं ये स्कॉलर हैं, Devdatt pattanaik, Acharya Prashant, Dhruv Rathee, ये भी बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं हर चीज़ को। अ, शायद सबका दिल रखने के लिए उन्होंने वो ट्वीट किया हो, अच्छे इंटेंशन से भी हो सकता है, बट फिर एक बार एक अच्छे इंटेंशन से लोगों को Sanatana Dharma का अर्थ भी बता दीजिए तो बड़े उपकार हो गए Sanatana Dharma के सपोर्टर को, और जो लोग Sanatana Dharma को विरोध कर रहे हैं हम जैसे, तो हमको भी समझेगा कि भाई सनातन का असली अर्थ तो आ, बड़ा अच्छा सा है, क्योंकि एक अर्थ तो कोई बता नहीं रहा है, हर कोई अपना अपना अर्थ बता रहा है कि मुझे लगता है सनातन ऐसा है। अरे भाई तुझे लगता है वो मत बता, जो है वो बता, या सब जन मिलकर जो एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्वीकृत कर रहे हैं वो बताओ। तो Sanatana Dharma का अर्थ फाइंड होना चाहिए। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर जी ने तो बता ही दिया है सनातन का जो अर्थ है वो अनचेंज्ड, और हिंदू धर्म है वो चेंजेबल है। आज उनका ईश्वर साईं बाबा भी है, कल उनका ईश्वर नरेंद्र मोदी भी हो सकता है। इतना भोला भाला है हिंदू समाज, पर Sanatana Dharma में ईश्वर नहीं हो सकता नरेंद्र मोदी, ना साईं बाबा को लोग ईश्वर मानते हैं। गालियां कितनी देते हैं पता है ना, क्यों देते हैं? क्योंकि Sanatana Dharma के विरुद्ध है साईं बाबा। तो इस बात को आप लोग समझिए। और Dhruv Rathee से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि Sanatana Dharma इस पर एक स्पेशल वीडियो बनाइए और हमको ज्ञान दीजिए। चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चाहते हो कि Dhruv Rathee मेरे इस वीडियो का रिप्लाई दे तो उनको ये वीडियो टैग कीजिए या उनको भेजिए और उनको कहिए, रिक्वेस्ट कीजिए उनको कि Sanatana Dharma के ऊपर एक वीडियो आप भी बना दो। आप अगर Sanatana Dharma को सपोर्ट करते हैं, सब जन दाना दाना एक समान, निरमा शुद्ध नमक के तरह जितने भी आस्तिक हिंदू नास्तिक हिंदू सब इकट्ठा होकर सनातन को सपोर्ट कर रहे हैं। ग्रेट थिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमो बुद्धाय।